भैरों सिंह शेखावत एक सम्मानित भारतीय राजनेता और देश के पूर्व उपराष्ट्रपति थे। वह एकमात्र ऐसे नेता थे जिन्होंने उन्नीस सौ बावन से राजस्थान के सभी चुनावों में जीत दर्ज की, उन्नीस सौ बहत्तर में विधानसभा चुनाव को छोड़कर। भारतीय राजनीति में वह दक्ष और परिपक्व नेता के रूप में जाने जाते थे। विश्व बैंक के अध्यक्ष रॉबर्ट मैकनामरा ने शेखावत को भारत का रॉकफेलर कहा था। उन्हें पुलिस और अफसरशाही व्यवस्था पर कुशल प्रशासन के लिए जाना जाता है। इसके अलावा भैरों सिंह शेखावत को राजस्थान में औद्योगिक और आर्थिक विकास के पिता के तौर पर भी जाना जाता है। राज्यसभा में उन्हें अतुलनीय प्रशासन और कामकाज के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय नेताओं से सराहना मिली। भैरों सिंह शेखावत को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भारत के सबसे ऊँचे नेता के तौर पर संबोधित किया था। प्रारंभिक जीवन। भैरों सिंह शेखावत का जन्म 23 अक्टूबर 1923 को राजस्थान के सीकर जिले में खाचरियावास गांव में हुआ। वह श्री देवी सिंह शेखावत और श्रीमती बन्ने कंवर के पुत्र थे। उन्होंने अपनी स्कूल की शिक्षा पूरी ही की थी कि पिताजी का निधन हो गया, जिसके कारण आगे की पढ़ाई नहीं कर सके। पिता के निधन के बाद परिवार की जिम्मेदारी उन पर आ गई। उन्होंने प्रारंभ में खेती की और बाद में पुलिस में सब इंस्पेक्टर बन गए। बाद में उनका विवाह सूरज कंवर से करा दिया गया। कैरियर। भैरों सिंह शेखावत ने उन्नीस सौ बावन में राजनीति में प्रवेश किया। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बहत्तर तक वह राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे। उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में भारतीय जनसंघ और सहयोगी स्वतंत्र पार्टी बहुमत के नज़दीक तो आई, लेकिन सरकार नहीं बना सकी। 1974 से 1977 तक उन्होंने राज्यसभा सदस्य के तौर पर अपनी सेवाएं दी। 1977 से 2002 वह राजस्थान विधानसभा के सदस्य रहे। 1977 में 200 में से एक सौ इक्यावन सीटों पर कब्जा करके उनकी पार्टी ने चुनाव में जीत दर्ज की और वह राजस्थान के मुख्यमंत्री बने। उन्होंने 1980 तक अपनी सेवाएं दी। 1980 में भारतीय जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी के विघटन के बाद वह बीजेपी में शामिल हो गए और 1990 तक नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभाई। उन्नीस सौ चौरासी में श्रीमती इंदिरा गांधी के शासनकाल में बीजेपी चुनाव हार गई। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में बीजेपी जनता दल गठबंधन ने लोकसभा में 25 सीटें जीती और राजस्थान विधानसभा चुनाव में 140 सीटों पर कब्जा किया। 1990 में भैरों सिंह शेखावत फिर से राजस्थान के मुख्यमंत्री बने और उन्नीस सौ बानवे तक पद पर बने रहे।
उनके नेतृत्व में बीजेपी ने अगले चुनाव में निन्यानवे सीटें जीती। इस प्रकार स्वतंत्र समर्थकों के सहयोग से वह सरकार बनाने में सक्षम हो गए, लेकिन कांग्रेस इसके विरोध में थी। उन्नीस सौ तिरानवे में लगातार तीसरी बार वह राजस्थान के मुख्यमंत्री बने और पाँच साल तक रहे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में वह प्याज की बढ़ती कीमतों जैसे मुद्दों के कारण चुनाव हार गए। इसके बाद 1999 में बीजेपी ने लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज की। इस बार बीजेपी को राजस्थान में 25 में से 16 लोकसभा सीटों पर जीत मिली। वर्ष 2002 में भैरों सिंह शेखावत सुशील कुमार शिंदे को हराकर देश के उपराष्ट्रपति चुने गए। विपक्षी दल को 750 में से एक सौ उनचास मत मिले। जुलाई 2007 में उन्होंने नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के समर्थन में निर्दलीय राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा, लेकिन दुर्भाग्यवश वह चुनाव हार गए और श्रीमती प्रतिभा पाटिल चुनाव जीती और देश की राष्ट्रपति बनी। इसके बाद भैरों सिंह शेखावत ने 21 जुलाई 2007 को उपराष्ट्रपति पद से पुरस्कार और सम्मान। भैरों सिंह शेखावत को उनकी कई उपलब्धियों और विलक्षण गुणों के चलते आंध्रा विश्वविद्यालय विशाखापट्टनम, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी और मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर ने डीलिट की उपाधि प्रदान की। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ मुंबई ने उन्हें फेलोशिप से सम्मानित किया तथा Yerevan state medical university Armenia द्वारा उन्हें गोल्ड मेडल के साथ मेडिसिन डिग्री की डॉक्टरेट उपाधि प्रदान की। मृत्यु। भैरों सिंह शेखावत का निधन 15 मई 2010 को जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में हो गया। वह कैंसर से भी पीड़ित थे। उनके अंतिम संस्कार में प्रसिद्ध राजनेताओं के अलावा हजारों लोग शामिल हुए। योगदान। भैरों सिंह शेखावत ने राजस्थान के मुख्यमंत्री के तौर पर प्रदेश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने शिक्षा, बालिकाओं का उत्थान व उनका कल्याण, अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग और शारीरिक विकलांग लोगों की स्थिति में सुधार पर बल दिया। उनका मुख्य उद्देश्य गरीबों तक अधिकारों का लाभ पहुंचाना था। उन्होंने लोगों को परिवार नियोजन और जनसंख्या विस्फोट का राज्य के विकास पर पड़ने वाले दुष्परिणामों के बारे में जागरूक किया। लोगों की आर्थिक मदद के लिए उन्होंने कई निवेश नीतियां शुरू की, जिनमें उद्योगों का विकास, खनन, सड़क और पर्यटन शामिल है। उन्होंने हेरिटेज होटल और ग्रामीण पर्यटन जैसी योजनाओं को लागू करने का सिद्धांत दिया, जिससे राजस्थान के पर्यटन क्षेत्र में वृद्धि हुई। इस प्रकार उनके कार्यकाल के दौरान राजस्थान की अर्थव्यवस्था और वित्तीय स्थिति बेहतर रही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।